प्रणाम। यहाँ से चल रही योग की श्रृंखला, उसी कड़ी में मैं आपके समक्ष प्रस्तुत हूँ। जिस विषम परिस्थितियों से आप हम सब गुजर रहे हैं, निश्चित तौर से उस विषम परिस्थिति में सारे संसार, पूरे विश्व जिस परिस्थितियों से गुजर रहा है, उससे छुटकारा पाने के लिए हमें कहीं ना कहीं कुछ न कुछ ऐसे तकनीक को अपनाना पड़ेगा जिससे हम स्वयं भी परिवार, समाज और राष्ट्र को बचा सकते हैं। और मित्रों, चिंतन करने के बाद गहन विचार विमर्श के पश्चात एक ही निष्कर्ष सामने आया कि कहीं न कहीं इन यौगिक प्रक्रियाओं के द्वारा कहीं न कहीं भारतीय जो चिकित्सा पद्धति है, जिसे हम लोग वैकल्पिक चिकित्सा कहते हैं, इसके माध्यम से इसका समाधान निकाला जा सकता है। What is the alternative therapies? वैकल्पिक चिकित्सा है क्या, इसको पहले समझें हम लोग। वैकल्पिक का अर्थ लोग विभिन्न अर्थों में निकालते हैं। वैकल्पिक चिकित्सा का मतलब विकल्प निकाला जाता है। विकल्प किसका है? विकल्प दिया जाता है एलोपैथी जहाँ पे कार्य नहीं कर रहा है, और एलोपैथी की जहाँ कार्य नहीं हो पाए वहाँ पे जो अन्य पैथी का प्रयोग किया जाए, लोग उसको वैकल्पिक मानते हैं। बट वैकल्पिक का अर्थ ये नहीं है। वैकल्पिक का अर्थ है ऐसा विकल्प जिससे हमारा शरीर का निर्माण हुआ है। शरीर निर्माण हुआ है पंच तत्वों से, आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी। इन पंच महाभूतों से हमारे व्यक्तित्व का, हमारी जीवनी शक्ति जिसे हम लोग कह सकते हैं, इसका निर्माण हुआ है। तो मित्रों, इसको किस प्रकार से बढ़ाया जाए, किस प्रकार के संतुलन किया जाए, किस प्रकार से इसको संतुलित करके अपने अंदर के प्रतिरोध क्षमता को विकसित किया जाए, ये पांच तत्व है। और इन पांच तत्वों की जो संतुलित अवस्था होती है, उस संतुलित अवस्था से हम लोग स्वस्थ रहते हैं। स्वस्थ रहने का मतलब है पंच महाभूतात्मक जो है, इनका जो इसे फाइव एलिमेंट थ्योरी कहते हैं, पंच तत्व का सिद्धांत कहते हैं। इन पंच तत्वों के सिद्धांत से ही हमारा पूरा जीवन चलता है। इसमें से किसी एक तत्व अगर कम या ज़्यादा हो जाए तो हमारे व्यक्तित्व में, हमारे जीवन में कई प्रकार के व्यतिरेक विकार उत्पन्न हो जाता है। तो इन विकारों से कैसे मुक्त हुआ जाए, इसके लिए हम लोग इसे देख सकते हैं, जान सकते हैं। पहले इसके बारे में हम लोग जानें, ये पंच तत्व क्या है, इसकी क्वालिटीज़ क्या है, इसके गुणधर्म क्या है। इनके गुणधर्मों को यदि हम लोग जान लेवें सही तरह से, तो मित्रों हम अपने आप को पहचान सकते हैं, अपने व्यक्तित्व को पहचान सकते हैं, अपने प्रॉब्लम्स को जान सकते हैं। जैसे सबसे पहले जो हमारे पास जो पहला एलिमेंट है, उसे हम लोग पंच महाभूतों में से आकाश कहते हैं। ये आकाश महाभूत है, जिसके अंतर्गत जिसकी महत्वपूर्ण क्वालिटी जो है वो मृदु है, सूक्ष्म है, संलक्षण है और इसकी तन्मात्राएं शब्द है। इसे कार्य मार्दव, सौशीर्य, लाघव, हल्कापन। अब इसके लिए दो महत्वपूर्ण आर्गन हमारे अंदर स्थापित है, स्पेस खाली जगह के रूप में, जिसको हम लोग लंग्स कहते हैं, और एक हमारे पास लार्ज इंटेस्टाइन है। इसका मतलब है कि आकाश से संबंधित जो विकार है, और मित्रों मैं ये बता दूं, वर्तमान की जो समस्याएं जो आ रही है कोविड नाइन्टीन की जहां तक बात है, वे लंग्स से संबंधित है, श्वास से संबंधित है, और दूसरी बात हमारी स्वच्छता से है, शौच से है। क्योंकि जो हम विभिन्न प्रकार के जो हमें खाना चाहिए जो व्यक्ति वही खा रहे हैं, इससे बढ़ते जा रहे उदर संबंधी विकार जो कि लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट है, ये दोनों के ही ही प्रॉब्लम है। दोनों में जब विकार उत्पन्न हो रहा है तभी वर्तमान की परिस्थिति हमारी Immunity Power घट जा रही है। तो हमें चाहिए कि हम इसके माध्यम से, चाहे किसी भी माध्यम से हो, चाहे हम प्राणायाम के माध्यम से हो, चाहे हम उदर की कुछ क्रियाओं के माध्यम से हो, या एक्यूप्रेशर में विभिन्न बिंदुओं के बारे में हो, जिसके बारे में भी विशेष तौर से पॉइंट टू पॉइंट चर्चा करूंगा। दूसरा महत्वपूर्ण है हमारे पास, उसे कहते हैं हम लोग वायु। लेकिन यदि आकाश तत्व में जो प्रॉब्लम आ जाए तो आकाश तत्व का है सबसे पहले शुरुआत उसकी नोज से होती है, जो हमारे स्किन, पूरी बॉडी की स्किन से लेकर के हमारे शरीर के अलग-अलग कोशिकाओं तक, और इसके महत्वपूर्ण एक सिम्टम के रूप में जो सामने आता है वो कफिंग है, स्नीजिंग है, बहुत सारे चीज़ प्रक्रियाएं जो आकाश तत्व के प्रॉब्लम से आती है। और दूसरा जो हमारे पास तत्व है वो है वायु तत्व, और वायु की जो गुण है वो है लघु है, शीत है, रुक्ष है, विशद है। इस, इसके जो महत्वपूर्ण जो इसकी तन्मात्रा है वो है आपका स्पर्श, जो स्किन को त्वचा से संबंधित है। कार्य इसका रोक्ष, ग्लानि, विचार और वैसद्य कहा गया है। इसके लिए दो आर्गन हमारे पास है, हृदय, हृदय और स्मॉल इंटेस्टाइन। ये दोनों ही इसके लिए महत्वपूर्ण दो आर्गन हैं। अर्थात प्रत्येक तत्व के लिए दो दो आर्गन हमारे पास विद्यमान हैं। इन दोनों आर्गन्स के माध्यम से इनके क्वालिटी को, इनके गुणधर्म को जान करके हम लोग क्या है इसका उपचार कर सकते हैं। जैसे इसके लिए हमारे टंग, टंग के साथ साथ हमारे जो वोकल कॉर्ड है, और वोकल कॉर्ड के साथ साथ हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम है, रेस्पिरेशन है, श्वास प्रश्वास की जो प्रक्रिया है या ब्लड का सर्कुलेशन वगैरह है, ये सारे के सारे इसमें आता है। और जब ये प्रॉब्लम व्यक्ति के जीवन में आता है तो व्यक्ति बड़बड़ाता है, कराहता है, बहुत सारे इसमें दिक्कतें जो शारीरिक और मानसिक दृष्टिकोण से जो हमारे साथ प्रॉब्लम आती है वे अलग है। तीसरा नंबर तत्व हमारे अग्नि तत्व है।
अग्नि जो जिसके गुण है उष्णता, तीक्ष्ण, सूक्ष्म, विशद है और इसकी तन्मात्राएं रूप है। मैं क्यों बता रहा हूँ रूप मतलब होता है हमारे जो स्वरूप है किस प्रकार का है। यदि चेहरा कहीं लाल हो रहा है या काला हो रहा है या अलग-अलग रंगों में जा रहा है तो हमें ये समझ, समझ पाते हैं कि हमें विकार कहाँ से है। हमारे शरीर की जो प्रभा, दाह, पाक, अगर पाचन शक्ति कंट्रोल कम, कम, कमज़ोर है, चेहरे की चमक सही नहीं आ रही है, लाइट सही नहीं है, स्किन के कलर सही नहीं है, तो हम ये समझ सकते हैं कि अग्नि की कमी है। और अग्नि से संबंधित कोई आर्गन हो आपके पास, लीवर और गॉल ब्लैडर, जो आप इसमें स्लाइड में देख पा रहे हैं, ये लीवर और गॉल ब्लैडर दो है। इन लीवर और गॉल ब्लैडर की एनर्जी को संतुलित करें किसी भी माध्यम से हो, वो आसन, प्राणायाम, योगाभ्यास के माध्यम से हो या अन्य वैकल्पिक चिकित्सा के माध्यम से हो, उपचार करके हम अग्नि संबंधी विकारों को ठीक कर सकते हैं। इसके गुण जो होता है, जो आँख से संबंधित, आँख में यदि कोई भी विकृति आ रही है, मसल से संबंधित, इसकी पहचान नेल्स से होती है। नाखूनों को देखकर हम पहचान सकते हैं। इसके माध्यम से development of physical movement, hunger and appetite function, body heat, ये सारे सारे लीवर का ही फंक्शन है। और इसमें जब प्रॉब्लम आ जाती है तो व्यक्ति चिल्लाता है, अपशब्द बोलता है, जैसे कई व्यक्ति को पेट फूलता है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती है। गुस्सा, क्रोध, ये सारे लीवर के ही गुण हैं। तो इसके माध्यम से हम लोग जान सकते हैं कि शरीर में कौन सी प्रॉब्लम आ रही है और किसका ट्रीटमेंट, किसकी थेरेपी कहाँ से दिया जा सकता है वैकल्पिक चिकित्सा के माध्यम से। नेक्स्ट जो चौथा नंबर है वो हमारे पास जल है। जल की जो गुण है वो महत्वपूर्ण है, शीतलता है, और शीतलता जीवन में महत्वपूर्ण है। द्रव, स्निग्ध, शीत, मंद, मृदु, पिच्छल रस जोड़ता है, संबंधों को जोड़ के रखता है। कार्य है उत्क्लेद मिलाता है। स्नेह है, लुब्रिकेशन है, लोगों से स्नेह संबंध बनाकर रखता है, सॉफ्टनेस व्यक्ति के जीवन में होता है। दो आर्गन महत्वपूर्ण है, किडनी और आपके यूरिनरी ब्लैडर। मित्रों, मैं आज इस कोविड नाइन्टीन जो कोरोना का जो काल चल रहा है, इस संदर्भ में बता दूं कि हमारे बॉडी के तीन महत्वपूर्ण इम्यून पावर को बढ़ाने वाली आर्गन है। पहला आर्गन जिसे हम लोग लंग्स कहते हैं, दूसरा लीवर है और तीसरा ये किडनी है। ये तीन ऐसे हमारे सामने हैं, इन तीनों की यदि क्षमता को बढ़ा दिया जाए तो बॉडी के अंदर में उसकी Immunity Power इतनी बढ़ जाती है कि कोई भी कीटाणु, कोई भी जीवाणु हमारे अंदर प्रवेश करने की क्षमता नहीं रखता। एक्यू साइंस में कहा जाता है कि किडनी हमें हमारे लाइफ एसेंस होता है, जीवन सत होती है, और जीवन सत होती है तो जीवन सत को हम लोग क्या करते हैं, संजो कर इसी में रहते हैं। यहाँ तक पेरेंटल एनर्जी, माता पिता से आने वाली एनर्जी, ऊर्जा भी इसी के माध्यम से आता है। जब किडनी जो विकृति आती है तो हमारे बोन से संबंधित कई प्रकार की विकृतियाँ हमें सामने दिखाई पड़ती हैं। कान की प्रॉब्लम्स या फिर जेनिटल आर्गन से संबंधित प्रॉब्लम है, ये सारे गोनेड से संबंधित प्रॉब्लम ये इसी किडनी से रिलेट करता है। इसमें यदि हम लोग देखें जो कुछ सिम्टम्स जो आती हैं, जैसे फियर का भय, भय का मूल कारण हमारी किडनी है और किडनी हमारी इम्यूनिटी के लिए सबसे महत्वपूर्ण कार्य करता है। सामान्य क्रम में फिजिकल अगर साइंस के अगर देखें तो ओनली फॉर यूरिन का फिल्टर करता है, ब्लड का फिल्टर करता है, लेकिन एक्यू साइंस के अकॉर्डिंग हमारे वैकल्पिक चिकित्सा में कहा जाता है ये हमारे जीवन का लाइफ एसेंस सार इसमें होता है। और इससे जो प्रॉब्लम जो क्रिएट होती है वो है arthritis, painful joint, hair loss, घुटने का दर्द, लोअर बैक पेन, ये बहुत सारी प्रॉब्लम केवल केवल किडनी के वजह से ही दिखाई पड़ती है। अगर पृथ्वी तत्व को देखा जाए तो पृथ्वी के द्वारा हमारे जीवन में स्थिरता, गुरु भारीपन कहा गया है। ये स्थिरता जो आती है ये पृथ्वी तत्व के महत्वपूर्ण क्वालिटी में से एक है, परिपक्वता। और गुरु मतलब होता है गुरुता। ये सारे क्वालिटी पृथ्वी तत्व का है और पृथ्वी तत्व से हमारे शरीर के अंदर प्रतिरोध क्षमता बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है पृथ्वी तत्व। इसके पाचन शक्ति को बढ़ाने के लिए गौरव, स्थिरता, और इसके लिए दो महत्वपूर्ण आर्गन हमारे पास है। और दो महत्वपूर्ण आर्गन जो है वो है एक, एक तो है हमारे पास स्टमक और दूसरा है हमारे पास स्प्लीन, जो रक्त का संचरण को, रक्त के जो है उसके रिस्ट्रक्चरिंग को नियंत्रित करता है। ये दोनों महत्वपूर्ण हैं। अब इन दोनों के साथ साथ इनकी जो क्वालिटी है इसको देख सकते हैं, पहचान सकते हैं व्यक्ति के लिप्स को देख करके, व्यक्ति के जो है उसमें लिम्फ नोड है, उसके टॉन्सिल वगैरह है, ये सारे रिप्रेजेंटेटिव होता है इस आर्गन्स के लिए। ढकार आना, बिनबिनाना, व्यक्ति का कहराना, ये इसी पृथ्वी तत्व का ही द्योतक माना जाता है। व्यक्ति के जीवन में यदि ओबेसिटी है, मोटापा आ रही है, लो एनर्जी है, डाइजेशन का डिस डाइसफंक्शन हो रहा है, तो ये सारे के सारे प्रॉब्लम कहीं ना कहीं निश्चित मानिएगा ये पृथ्वी तत्व से संबंधित है। यदि यदि हमें मालूम पड़ जाए और वो आर्गन संबंधित मालूम पड़ जाए तो हम उसका उपचार सामान्य क्रम में दे सकते हैं और सामान्य क्रम में उपचार कर सकते हैं। इसके पश्चात आगे हम देखते हैं कि व्हाट इज़ द एक्यूप्रेशर. ये तो हमने पंच तत्वों को देखा, इसका संतुलन कर सकते हैं, इसको कैसे संतुलित करें, किस प्रकार से आ, बैलेंस कर सकते हैं। अगर बैलेंस कर लें तो निश्चित तौर से मानिएगा अगर बैलेंस हो गया तो हम स्वस्थ हो सकते हैं, बॉडी की इम्यूनिटी बढ़ सकती है। और बॉडी की इम्यूनिटी बढ़ सकती है तो उसके लिए बढ़ाने के लिए टेक्निक्स है, कुछ महत्वपूर्ण प्रक्रिया जिसके बारे में मैं सार संक्षेप में चर्चा करना चाहूँगा ताकि आप लोग इससे लाभान्वित हो सकें। अब देखें कि व्हाट इज़ द acupressure. वैकल्पिक चिकित्सा में जो एक्यूप्रेशर की बात कही गई है, लोग बहुत सारे अर्थ निकालते हैं, बस सार संक्षेप में है। एक्यू, एक्यू मीन्स होता है निडिल, निडिल मतलब सूक्ष्म बिंदु। सूक्ष्म बिंदु आपके हाथ के अंगूठे भी हो सकता है आपका, या कोई इंस्ट्रूमेंट भी हो सकता है। किसी भी इंस्ट्रूमेंट्स के माध्यम से हम लोग क्या है उसे दबाव दे सकते हैं, प्रेस कर सकते हैं। और प्रेस करने के लिए इंस्ट्रूमेंट जो बात कर रहे हैं सिंपल सामान्य क्रम में मेरे पास देखिए ये आपका इंस्ट्रूमेंट है, ये जिमी कहते हैं इसको लोग। अलग अलग रूपों में हमारे सामने अलग अलग प्रकार के पाए जाते हैं। मेरे पास इस स्टील की है, तो इसके माध्यम से भी हम दबा करके विभिन्न बिंदुओं को कर सकते हैं। प्रेशर मतलब दबाव देना, तो शरीर के विभिन्न बिंदुओं को। वैसे कह सकते हैं कि सबसे फर्स्ट यदि कोई भी पैथी हमारे सामने आता है वो है एक्यूप्रेशर ही है। जब किसी को सर दर्द हो जाए अचानक तो क्या करते हैं, मेडिसिन थोड़े लेते हैं, सबसे पहले वो हेडेक, सर दर्द हो रहा है पहले दबाएगा। कहीं पे दर्द होता है हमारा हाथ वहीं चला जाता है। नेचुरल, तो नेचुरल तकनीक जो हमारे पास है वो एक्यूप्रेशर है, किसी भी रूप में हो। आयुर्वेद में इसे मर्म थेरेपी कहा गया, मर्म बिंदुओं के रूप में परिभाषित किया गया है। तो बहुत सारे स्वरूप हमारे सामने हैं जिसे हम लोग एक्सरे के रूप में जानते हैं। डॉक्टर जे पी अग्रवाल के अनुसार इन्होंने जो आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर का आविष्कार किया है, उन्होंने कहा है कि एक्यूप्रेशर वह विधा है जिसमें शरीर किसी बिंदुओं पर दबाव देकर ऊर्जा का विनिमय किया जा सकता है, आदान प्रदान किया जा सकता है। प्रॉब्लम वहाँ पे होती है, विकार वहाँ पे उत्पन्न होता है जहाँ पे ऊर्जा का रुकावट आ जाए। जहाँ रुकावट हो वहीं पे ही विकार आती है। रुकनी नहीं चाहिए, फ्लो, प्रवाह में बहना चाहिए। दूसरे जो है इलाहाबाद एक्यूप्रेशर शोध संस्थान के संस्थापक माता प्रसाद जी खेमका, इन्होंने महत्वपूर्ण जो शोध अनुसंधान के विस्तार में कहा कि शरीर की, की, कि किसी निश्चित बिंदुओं पर दबाव देकर ऊर्जा का ऊर्जा की जो रुकावट है उसको नियमित करना एक्यूप्रेशर है। ऊर्जा को संतुलित करना, एनर्जी संतुलित होनी चाहिए, बैलेंस होनी चाहिए। अगर संतुलित नहीं है ऊर्जा तो समझिए वहाँ से विकार उत्पन्न होना, विकृति आना निश्चित तौर से हमारे सामने शुरू हो जाता है। एक्यूप्रेशर के बहुत सारे प्रकार हैं जिसमें सुजोक थेरेपी है, रिफ्लेक्सोलॉजी, जोनोलॉजी और इस तरह से मेरिडियोलॉजी, इलेक्ट्रोएक्यूपंक्चर, आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर, बहुत सारे प्रकार हैं, 150 एबव। लेकिन छह प्रकार आपके सामने दिखा रहा हूँ। इसमें से एक प्रकार इसके बारे में चर्चा करना चाहूँगा और उसी के द्वारा मैं बताऊंगा कोविड नाइन्टीन से कैसे हम लोग निजात पा सकते हैं, अगर उससे कैसे लड़ सकते हैं, हमारे बॉडी की Immunity Power को हम कैसे बढ़ा सकते हैं। इसके लिए सुजोक जो वर्ड है दो शब्द से मिलता है, सु और जोक। सु मीन्स होता है हाथ की हथेली और जोक मीन्स होता है पैर का तलुआ। तो हाथ की हथेली और पैर के तलुए में शरीर की संपूर्ण सादृश्य है। वैसे शास्त्रों में कहा गया है यत पिंडे तत्र ब्रह्मांडे, जो इस पिंड में है वही पूरे के पूरे ब्रह्मांड में है। अर्थात हमारा ये शरीर जो है यूनिट ऑफ कॉस्मस, पूरे ब्रह्मांड की एक इकाई है। जैसे शरीर की इकाई सेल है, उसी प्रकार पूरे ब्रह्मांड की इकाई ये ह्यूमन बॉडी है। अब ये ह्यूमन बॉडी है, हमारा सेल्स है, तो कहते हैं कि यदि कोरस्पॉन्डेंस जो सिद्धांत दिया है पूरे ब्रह्मांड जो चलती है इसी थ्योरी से चलती है। जैसे हम किसी ट्विंस फॉर एग्जांपल लें तो दोनों के अगर समानता एक ही तरह का है, दोनों के शरीर हूबहू है, तो दोनों की जो क्वालिटी होती है, दोनों की जो समानताएं होती है, रहन सहन, खान पान या प्रॉब्लम्स या दोनों की चाहत इच्छाएं, ये सारे के सारे इसी कोरस्पॉन्डेंस के आधार पर ही होता है। अन्य शब्दों में कहें तो जैसे ही छोटा बच्चा घर में जन्म लेता है वैसे ही लोग कहते हैं कि किस पे गया है, माता पे या पिता पे। तो ये भी कोरस्पॉन्डेंस है, जिसकी आकृति बच्चों पे आता है उसके सारे गुणधर्म बच्चों पे होता है। तो ये पूरे ब्रह्मांड है, तो पूरे ब्रह्मांड की यूनिट कॉस्मस स्पेस के रूप में ये ह्यूमन बॉडी हमारे सामने है। तो और दूसरी बात कोरस्पॉन्डेंस देखें, बहुत सारे कोरस्पॉन्डेंस है, जैसे आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। सिंपल देख लीजिए आम, आम का कोरस्पॉन्डेंस किस तरह से है, वर्तमान का सीजन है आपके आम का, तो स्टमक के लिए है। अगर सीजनेबल आम, निश्चित तौर से दोनों की बनावट सेम है, जहाँ समानता होती है, सादृश्यता मतलब होता है समान आकार प्रकार के वस्तु में समान ऊर्जा होती है, जहाँ ऊर्जा समान होती है तो वहाँ पे उस तरह के वस्तु का प्रयोग किया जा सकता है। इसका मतलब यदि आम का फल का सेवन सीजन में करते हैं तो आपको स्टमक से संबंधित कोई प्रॉब्लम होगी नहीं। जैसे किडनी का देख पा रहे हैं तो किडनी राजमा सेम आकृति दोनों की है, यदि इसका सेवन करते हैं सबसे ज़्यादा एनर्जी किडनी को मिलेगी। आप ब्रेन को देख पाते हैं, ब्रेन का हूबहू स्ट्रक्चर, उसकी बनावट, और आप पता ही है कि यदि आप अखरोट खाएं तो अखरोट से ब्रेन की एनर्जी बढ़ती है। और वैसे भी हार्ट के प्रॉब्लम वाले व्यक्ति को डॉक्टर कोई और फल का सजेशन नहीं करते, कहते हैं कि आपको ये फल सेब ही लेना चाहिए। वाई, इसका मतलब है इसे कोरस्पॉन्डेंट एनर्जी सेम होती है। वैसे ही अंगूर, अंगूर देखिए हमारे लंग्स के लिए है, और लंग्स संबंधी प्रॉब्लम के लिए हम यदि अंगूर खाएं तो अंगूर का सेवन करने से हमको एल्वोलाई और लंग्स की कैपेसिटी बढ़ती है। तो लंग्स की कैपेसिटी बढ़ाने के लिए इस तरह से हम लोग क्या उसका सेवन कर सकते हैं। तो इसको हम लोग देख सकते हैं, जैसे आपके हाथ की हथेली है, जो आपके हाथ के अंगूठा है, तो इस अंगूठे में हम लोग किस प्रकार से जो हमारे हाथ हैं, पूरे हथेली आप देख पा रहे हैं, सुजोग हाथ की हथेली है, तो ये अंगूठा हमारा ब्रेन का रिप्रेजेंटेटिव है, इसको प्रेजेंट करता है। इसके जो नोज़ वाला भाग है हमारे बिल्कुल सेंटर में होता है, दो आँख अगल बगल में होता है, माउथ वाला भाग नीचे है, और ये हमारे गले का भाग है। और गले के भाग पीछे है, यस, गले के भाग और सर्वाइकल वाले भाग पीछे चला जाता है। जैसे आप इस स्लाइड में देख पा रहे हैं, बैक साइड में हमारा जो है सर्वाइकल का पार्ट है, सर्वाइकल का भाग, गले का भाग, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस हो जाए तो पीछे की ओर। अगर गले में कंजेक्शन है, गले में किसी प्रकार की खराश वगैरह है, तो उस सामने वाले फ्रंट वाले पार्ट में थायराइड, पैराथायराइड की प्रॉब्लम हो तो फ्रंट वाले पार्ट में या तो आप रेड कलर लगा सकते हैं, या तो फिर उसे केवल टेप, पेपर टेप से, जैसे देख पा रहे हैं फोटोग्राफ में पेपर टेप है, या जिस प्रकार से एक आपका फिंगर रोलर है उसके माध्यम से रोल कर भी नोज़, नाक, कान का भी हम क्या है उपचार दे सकते हैं।
और जैसे आप ये फोटो में देख पा रहे हैं, नाक कान आँख बना हुआ है, गले वाला भाग बना हुआ है। तो ये नाक कान और गले वाले भाग का उपचार हम इसके दबाव देकर इसमें दे सकते हैं। इसमें कलर लगा सकते हैं। जो गले का जो भाग आप देख पा रहे हैं, ये गले का जो भाग है, इस गले के भाग में आप उपचार दे सकते हैं। यहाँ पे रेड कलर लगा सकते हैं, लाल रंग लगा सकते हैं। लाल कलर लगाने से जो खांसी है या गले में किसी प्रकार का कफ जम गए जम जाए तो उसको भी यहाँ से दूर किया जाता है, केवल केवल आप लाल कलर लगा करके। ये लंग्स वाला एरिया है और लंग्स है तो महत्वपूर्ण अभी जो प्रॉब्लम है वो लंग्स की है। लंग्स कैपेसिटी कैसे बढ़ाएं, तो मैं आप लोगों को महत्वपूर्ण एक तथ्य चर्चा कर दूं यहाँ पे। ये लंग्स की कैपेसिटी बढ़ाने के लिए कलर है, सिंपल कलर आप यूज़ कर सकते हैं। सिंपल कलर आपको मैं दिखाना चाहूँगा, ये ऑरेंज कलर का है, बच्चों का ये मार्कर है, स्केच है। इस स्केच मार्कर से सिंपल आप इसको खोल करके आप ये लंग्स वाले एरिया पे इस तरह से आप इसमें भर सकते हैं। मैं वहाँ पे आपको स्लाइड में भी दिखा देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, आप स्लाइड देखें तो उसमें भी आप इसे भर करके इस तरह से पूरे पूरे ऑरेंज कलर भर दे। अस्थमा की प्रॉब्लम हो या वर्तमान में किसी प्रकार सर्दी जुकाम खांसी या कोविड नाइन्टीन के प्रॉब्लम हो, उसमें यदि आप इस समय भी इस एरिया पे यदि आप ऑरेंज कलर लगा कर रखते हैं तो निश्चित तौर से मानिए मित्रों कि लंग्स से संबंधित प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। यदि खांसी सर्दी जुकाम होता है तो तुरंत ही, क्योंकि इस ऑरेंज कलर की क्वालिटी जो क्या है, किसी चीज़ को तोड़ के बाहर निकालना है, ये बॉडी हमारे लंग्स की क्रियाशीलता को, कैपेसिटी को बढ़ा देती है। तो कैपेसिटी को बढ़ाने की क्षमता इस लंग्स के अंदर है, तो निश्चित तौर से मैं उम्मीद करता हूँ कि आप यहाँ पे ऑरेंज कलर लगा के रखेंगे और आप खुद भी लगाएंगे। छोटे बच्चों के लिए तो ये रामबाण की तरह है और अस्थमेटिक प्रॉब्लम वालों के लिए यही है। नेचुरोपैथी में भी यही माना जाता है कि ऑरेंज कलर के बॉटल सूर्य की रोशनी में पानी को रख करके उसको उसका सेवन किया जाता है, तो इससे भी हमारी Immunity Power बढ़ती है और लंग्स के बीच बढ़ती है, बॉडी के अंदर की कोल्डनेस समाप्त हो जाती है। इसके बाद हमारे लंग्स है, लंग्स के बाद हार्ट है। ये हमारे इमोशनल प्रॉब्लम के लिए है। अगर व्यक्ति किसी प्रकार की इमोशनल प्रॉब्लम हो या ब्लड से, वैसे नॉर्मल सामान्य क्रम में हार्ट को लोग क्या है, ब्लड सर्कुलेशन के लिए एक सर्कुलेटरी सिस्टम के रूप में जानते हैं, लेकिन लंग्स जो हमारे हार्ट है वो हमारे इमोशनल, हमारी भाव संवेदना का केंद्र है। अगर किसी प्रकार की इमोशनल प्रॉब्लम है तो भी यहाँ पे प्रेशर दे करके जो हार्ट का एरिया जहाँ पे देख पा रहे हैं दो लंग्स के बीच में, वहाँ को हल्का सामान्य क्रम में प्रेस करके भी आप इसका उपचार दे सकते हैं। इससे उपचार देने से होगा क्या, आप इमोशनल रूप से, भावनात्मक रूप से स्ट्रांग हो सकते हैं। आज आवश्यकता हमारा यही है। अगर हम भावनात्मक रूप से अगर स्ट्रांग नहीं हैं तो किसी चीज़ से लड़ नहीं सकते। इसके लिए हमारे हार्ट की कैपेसिटी को बढ़ाना ज़रूरी है।
ये ओरिजिनल फोटोग्राफ्स आप स्लाइड पे देख पा रहे हैं। तो इस तरह से ये हल्का सा प्रेस, यदि कुछ अगर यहाँ पे कलर नहीं लगा सकते, यहाँ पे मेथी के दाने नहीं लगा सकते, कुछ नहीं कीजिए, सिंपल अंगूठे से हाथ से इसे कितने बार दबाव दे सकते हैं। इसे सिंपल आप दिन में तीन बार दबाइए, टेन टेन राउंड दबाइए, अंगूठे से दबाव दीजिए, वन टू थ्री। आप सिंपल ये हाथ ऐसे है, आपका ये हार्ट का एरिया है, इस तरह से लेकर के उंगलियों को नीचे रख लीजिए और अंगूठे को इस तरह दे करके आप इसमें दबाव दे सकते हैं, one two three four five six seven eight nine ten, इस तरह से देख सकते हैं। तो इस तरह से दबाव देने से क्या होगा, वहाँ की एनर्जी ग्रोथ होती है। आप कहेंगे एक ऐसा हो सकता है, निश्चित तौर से एक स्विच बोर्ड की तरह काम करता है ये। जैसे अगर आपको पंखा अगर चलाना है तो पंखे चलाने के लिए क्या करना पड़ता है, स्विच ऑन करना पड़ता है। तो ये हमारे बॉडी के पूरे पूरे आर्गनों का स्विच जो है हमारे हाथ की हथेलियों में होता है। तो ये स्विच बोर्ड की तरह काम करता है। इसका संबंध हाथों का पूरे के पूरे शरीर के आर्गन तक समाहित होता है। इसके बाद अगले क्रम में देखिए जो लंग्स के पीछे वाला एरिया है, इस पीछे वाले एरिया एक महत्वपूर्ण पक्ष है जिसके बारे में चर्चा करूंगा, जिसमें आप चाहे कैल्शियम की मात्रा हो या फिर आप विटामिन, प्रोटीन, विटामिन डी जहां निर्माण होता है वो हमारी इस लंग्स के इस पीछे वाले एरिया पे होता है। गर्दन के नीचे जस्ट वाले भाग है। अगर इसे गर्दन के नीचे से लेकर के जो आप फोटोग्राफ्स यहाँ पे स्लाइड पे देख पा रहे हैं कर्सर पे, ये वाले एरिया यहाँ से यहाँ तक अगर डेली यदि आप ऑयल से अपने हाथों से डेली सुबह शाम मसाज करें तो इसे समझिए बॉडी में कैल्शियम की प्रॉब्लम नहीं होगी। विटामिन डी, विटामिन सी, ये सारे के सारे विटामिन यहाँ से ऑटोमेटिक बॉडी में ऐसा सिस्टम बनाया है कि ऑटोमेटिक जनरेट होता है। थकान तो इतनी जल्दी ठीक हो जाता है इस भाग को दबाने के लिए, दबाने के बाद, जिसके बारे में कल्पना नहीं की जा सकती। आप इस जगह मसाज करके भी बहुत सारे रोगों से निजात पा सकते हैं आप। नेक्स्ट क्रम में आप देखिए, ये तो हमारे लंग्स हो गया, अपर बॉडी हो गया। अपर बॉडी के पास नीचे वाले पार्ट में आएंगे तो नीचे पार्ट में आपका ये दो पैर दो हाथ, जैसे आप हाथ फोटोग्राफ्स में देख पा रहे हैं, इस तरह से होने से बीच के दो भाग हैं। बीच का दो भाग आपका ये दो पैर का, दो पैर को क्या है रिप्रेजेंट करता है आपका। सामने रखने सिंपल सा है, अगर ज़मीन पे रखते हैं तो ये दो उंगली ही आपकी ज़मीन पे टच होता है। तो ये दो आप पैर है और उसके बगल वाले भाग को दो हाथ के रूप में देखा जा सकता है। ये एक ऐसा सामान्य क्रम चिकित्सा पद्धति है। आप कहेंगे साहब ऐसे होने से, कहने करने से या चित्र बनाने से हो जाए क्या? मित्रों, ये दस पंद्रह साल का एक अनुभव आपके सामने है, ये निश्चित तौर से कार्य करता है। अगर घुटने की प्रॉब्लम है तो मिडिल फिंगर के बीच वाला ज्वाइंट, रिंग फिंगर के बीच ज्वाइंट काम करता है। अगर केहनी में दर्द है तो इंडेक्स फिंगर और स्मॉल फिंगर के बीच ज्वाइंट को यदि आप दबाव कर देखें, दबाव देकर देखें, निश्चित तौर से काम करता है। कैसे करते हैं? पेन से दबा सकते हैं। कैसे कर सकते हैं आप इसको? पेन से, या तो फिर आप उसमें मेथी की पट्टी लगा सकते हैं। सिंपल पेपर टेप मेडिकल से जो मिलता है उसमें मेथी की पट्टी लगाकर भी दबाव करके विभिन्न प्रकार के जॉइंट्स पेन, जोड़ों के दर्द जो होते हैं उस जोड़ों के दर्द से हम लोग निजात पा सकते हैं, उसे छुटकारा पा सकते हैं।
दूसरा देखिए, इसमें से ये हमारा ये स्टमक का एरिया है, ऊपर जो देख पा रहे हैं स्टमक है। तो स्टमक जहाँ पे है तो स्टमक हमारे पाचन जो भोजन करते हैं, भोजन का सबसे पाचन मुख के पश्चात जो प्रारंभ होती है पाचन क्रिया, वो हमारे स्टमक में है। तो स्टमक के बाद स्प्लीन बगल में है। स्प्लीन का महत्वपूर्ण कार्य सामान्य क्रम में लोग मानते हैं कि स्प्लीन एक अंग अवयव है जहाँ पे ब्लड का निर्माण होता है, लेकिन मित्रों स्प्लीन के द्वारा इतना नहीं होता है। स्प्लीन का महत्वपूर्ण कार्य जो भोजन को हम लोग ग्रहण करते हैं, भोजन जो स्थूल जो भोजन होता है उसको को एनर्जी में कन्वर्ट करने का, ऊर्जा में कन्वर्ट करने का काम स्प्लीन का होता है। तो स्प्लीन का है तो स्प्लीन के महत्वपूर्ण प्रक्रिया जो क्या है, एनर्जी का कन्वर्ट कन्वर्ट करना है। जो जो स्थूल एनर्जी है, स्थूल जो तत्व है, उसको ऊर्जा में बदलने का काम करता है। ये ओरिजिनल फोटोग्राफ देख पा रहे हैं। इसके बाद ये है लीवर, महत्वपूर्ण बॉडी का सबसे बड़ा ऑर्गन है लीवर, और ये लीवर जो हमारे बॉडी के इम्यूनिटी के लिए महत्वपूर्ण कार्य करता है। कुछ नहीं है, आप लेफ्ट हैंड में देखेंगे तो किनारे वाला जो भाग है वो लीवर का है। और लीवर संबंधी जब प्रॉब्लम होती है, व्यक्ति का पेट का फूलना या पेट फूलने के साथ साथ एक और प्रॉब्लम्स जो सामने उनके आती है, वे उनकी बॉडी की कार्य क्षमता कम हो जाती है। लीवर ऐसा है कि पूरे शरीर के क्या है, एनर्जी सेंटर कह सकते हैं इसको। हमारे बॉडी को जो कार्य करने की क्षमता जो प्रदान करती है वो लीवर है। तो लीवर के माध्यम से हम लोग क्या करें, Immunity Power बढ़ा सकते हैं। स्ट्रांग करने क्या करें, कुछ नहीं, आपको ग्रीन कलर यहाँ पे लगानी है। यदि ग्रीन कलर लगाते हैं पाचन शक्ति बढ़ जाएगी, आपकी बॉडी में पित्त का निर्माण होना शुरू हो जाएगा। लेकिन हाँ, जिसकी प्रकृति पित्त का है तो कृपया यहाँ पे ग्रीन कलर ना लगाएं, यहाँ पे इसको सिंपल दबा दें। यदि व्यक्ति को कोई समझ नहीं आ रहा है कि प्रॉब्लम क्या है, कलर कौन से लगानी है, तो कलर मत लगाइएगा। इसके लिए विशेष प्रशिक्षण की आवश्यकता होती है ना। सामान्य क्रम में कोई समझ नहीं आए तो उस बॉडी पार्ट को सिंपल दबा दें, अंगूठे से छोड़ते रहें। टेन राउंड सुबह शाम दोपहर तीन टाइम खाली पेट इसको आप दबा सकते हैं। और दबाने मात्र से वो ऊर्जा बैलेंस हो जाती है, संतुलित। जहाँ ऊर्जा संतुलित हो गया तो प्रॉब्लम चाहे कुछ भी हो उसे व्यक्ति निजात, व्यक्ति को निजात मिल जाती है। ओरिजिनल फोटो आप देख पा रहे हैं, लीवर, लीवर के नीचे वो आपका उसका गॉल ब्लेडर भी है। तो गॉल ब्लेडर का भी उपचार दबाने, लीवर को दबाने से ही होता है। वैसे गॉल ब्लेडर जो हमारे पूरे स्किन को कंट्रोल करता है, स्किन को कंट्रोल करना, मसल्स में क्रैम्प्स हो रही है, मसल्स में किसी प्रकार की प्रॉब्लम्स आ रही है, वो लीवर और क्या बोलते हैं आपका गॉल ब्लेडर के द्वारा ही उसे हम लोग नियंत्रित करते हैं। इसके बाद पेंक्रियास, पेंक्रियास महत्वपूर्ण है। मधुमेह जो वर्तमान में एक महामारी के रूप में देख, देख पाते हैं हम लोग, तो इससे भी निजात पाने के लिए जो पेंक्रियाज है, पेंक्रियाज का जो कोरस्पॉन्डेंस है वो करेले की तरह है, करेले के आकार में है, जो आप देख पा रहे हैं। जैसे इसका फोटोग्राफ, ओरिजिनल फोटोग्राफ देखना चाह रहे हैं, एक बड़े आकार में आप देख पाते हैं। तो निश्चित तौर से ये आकृति जो दिख पा रही, देख पा रहे हैं आप, एक करेले के आकार में, और करेले के जूस पीने से भी इसका क्या है, समाधान होता है। इसे कोरस्पॉन्डेंस कहा जाता है, सादृश्यता, समानता है। इसलिए हम उसे क्या है, उसके जूस पीने से या उसे कच्चा खाने से इसमें क्या है, हमें लाभ मिलती है, उसकी ऊर्जा इसको मिलता चला जाता है।
तो ये हमारे क्या है अब पेंक्रियाज या उसी जगह एरिया को अगर दबाते रहें तो भी आपको क्या है डायबिटीज़ से संबंधित रोगों से हम लोग क्या है उसे हमें मुक्ति मिल सकती है। दूसरी बात जो हमारे पास जो है, यदि इसके बाद जो हमारे पास जो एक आर्गन देखते हैं लार्ज इंटेस्टाइन, बड़ी आंत। तो बड़ी आंत जैसे आपने अभी स्टमक देखा, स्प्लीन देखे, और देख करने के बाद आपका लीवर, गॉल ब्लेडर और आपका पेंक्रियाज। पेंक्रियाज के नीचे हमारे पास है वो है लार्ज इंटेस्टाइन, बड़ी आंत और छोटी आंत, दो महत्वपूर्ण है। इन दोनों के सफाई के लिए सिंपल एक क्रम में एक काम कर सकते हैं। अभी आप मैं फोटोग्राफ दिखाऊंगा, इसमें आप सिंपल क्रम में हाथ को ऐसे दबाव, मसाज भी कर सकते हैं, मालिश कर सकते हैं। सिंपल जैसे व्यक्ति तंबाकू खाते हैं, तंबाकू वाले करते क्या हैं, तंबाकू वाले एक ही काम तो करते हैं, लेते हैं, दबाते हैं हाथों से और ताली ठोकते हैं। इससे होता क्या है, उसे तंबाकू खाने से पेट सफाई, पेट साफ हो जाता है ऐसा नहीं कहा जा सकता, बल्कि एक जरूर होता है जो दबाव देता है उसके माध्यम से इस क्षेत्र की, जिस क्षेत्र में आपका लार्ज इंटेस्टाइन और स्मॉल इंटेस्टाइन है, वहाँ की ऊर्जा क्या है एक्टिवेट हो जाती है। जैसे आप देख पा रहे हैं तो वहाँ पे बड़ी आंत देख पा रहे हैं, बड़ी आंत, और ये बड़ी आंत का जो एरिया है, यदि इस भाग को आप सुबह मॉर्निंग समय में दबा दें या दिन में दबाएं, अगर लगता है कि आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है, क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है, तो इससे भी आपको राहत मिल सकती है। इसके बीच में है छोटी आंत, जैसे देख पा रहे हैं ये ओरिजिनल फोटोग्राफ्स है। इसके बाद ये ग्रीन कलर लगाया हूँ इसमें मैं। अगर मान लें कॉन्स्टिपेशन हो जाए, व्यक्ति को बार बार जाने की आवश्यकता होती है, कहते हैं साहब पेट साफ नहीं होता, हमें बार बार जाना पड़ता है, तो एक ही बार जाएँ उसके लिए है कि बार बार जाना ना पड़े, थोड़ा थोड़ा जाना ना पड़े, तो आप ग्रीन कलर इस एरिया पे ग्रीन कलर लगा दीजिए। नहीं साहब केवल टाइट है, कॉन्स्टिपेशन है, हार्ड है, हार्ड स्टूल है, तो आप ब्लू कलर लगा सकते हैं। इस तरफ सिंपल कलर लगा करके, या कलर नहीं है, कलर कौन सा लगा है, सिंपल बच्चों का स्केच कलर है, मार्कर है, वाटर कलर है, वाटर कलर का ही आप प्रयोग कर सकते हैं। देखिए छोटी आंत बीच में है, इससे भी हमारे पाचन शक्ति, डाइजेशन पावर को बढ़ाने के लिए और सही तरह से हमारे जो आहार है, भोजन है, उसे संपूर्ण अंगों तक पहुंचाने का जो जिम्मेदारी छोटी आंत की है, उसको भी हम सही तरह से इसे प्रेस करके उसे वहाँ तक पहुंचाया जा सकता है। मित्रों देखिए, आप पूरे के पूरे संपूर्ण शरीर आपके हाथ की हथेली में दिखाई पड़ रहा है। ये हाथ की हथेली में कोरस्पॉन्डेंस है। लगता तो आश्चर्य है कि ऐसा कैसा हो सकता है, लेकिन निश्चित तौर से मानिएगा ये संपूर्ण शरीर जो परमात्मा ने जो बनाया है, जैसे एक यूनिट के रूप में हमारे हाथ को कैसे कैसे हाथ की हथेली का आता है, ब्रेन का यह एक्सटेंशन के रूप में जानते हैं इसको, ये हमारे ब्रेन का एक्सटेंशन है। इस एक्सटेंशन को हम लोग क्या करते हैं, जैसे रात में सोए तो हाथ अपना सेल्फ काम करता है, पैर अपना सेल्फ काम करता है, आप आँख को खोलने की आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि यहाँ पे पूरे बॉडी के हर आर्गन है। जब शरीर में कोई आपको रोग होता है तो हाथ को आप अलग अलग उंगलियों को, हाथ पैर को या हाथ के पर्टिकुलर पार्ट को दबाना शुरू कर देते हैं। ये होता है इसलिए इसी कारण, ये सिद्धांत है, सादृश्यता का सिद्धांत है, इन सिद्धांत के आधार पे ये कार्य करता है।
इसमें देख लीजिए आप, दोनों हाथ और पैर सादृश्य है, जैसे हाथ में है वैसे ही पैरों में है। हाथ और पैर दोनों में समानता है, इसलिए इसको एक को सु कहा गया है, दूसरे को जोक कहा गया है। मित्रों, अगर हम इसमें कोविड नाइन्टीन के इस दौर पे यदि इस चिकित्सा पद्धति को अप्लाई करते हैं, दूसरी बात किडनी का जो एरिया है, किडनी के एरिया बैक साइड में है और बैक साइड में किडनी का एरिया है, तो किडनी के एरिया के पार्ट को यदि हम लोग दबाव दे दे, उपचार करें, दबाव दे, पीछे के जो चैनल्स होते हैं हाथ के, हाथ के जो चैनल्स होते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आप पा रहे हैं यहाँ पे किडनी का एरिया पर्टिकुलर यहाँ पे है, एक यहाँ पे है और दूसरा जो स्मॉल फिंगर और रिंग फिंगर के बीच में इस वाले भाग में है। सामान्य क्रम में व्यक्ति यदि इन चैनलों को वन टू थ्री एंड फोर, वैसे ये अलग अलग चैनल है जो अंगूठे और उंगलियों के बीच है, इस चैनल का नाम है ब्रेन चैनल। अगर मस्तिष्क संबंधी कोई भी विकार है तो आप इस चैनल को दबा करके, मस्तिष्क अगर हेडेक हो रहा है तो भी आप इस चैनल को दबा करके मस्तिष्क संबंधी विकारों से निजात पा सकते हैं। दूसरा, इंडेक्स फिंगर और मिडिल फिंगर के बीच में जो चैनल है, इस चैनल का नाम है, इसे कहते हैं हम लोग, ये हमारे किडनी चैनल है, यही चैनल किडनी का है। इसको दबाव देने से किडनी संबंधी विकार, अगर व्यक्ति को भय, फियर, किसी भी तरह का फियर हो, भय हो, चाहे पानी से डरता हो या ऊंचाई से हो या कुत्ते बिल्ली से हो, किसी से भी हो, अगर फियर है, एग्जाम फोबिया है, तो इस चैनल का अगर मसाज करता है व्यक्ति या चने के पट्टी लगा लेता है, सामान्य क्रम में अच्छा है कि मसाज ही करें आप। दूसरा, आपको मिडिल फिंगर और रिंग फिंगर के बीच में जो एक चैनल है, जिस चैनल का नाम है, इसे कहते हैं स्पाइन चैनल। अगर कमर दर्द हो जाए या स्पाइन संबंधी कोई भी प्रॉब्लम हो जाए तो इस प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए सही तरीका है आपका है, इस एरिया पे या तो मटर के दाने लगा दें, या मटर के दाने नहीं लगा सकते, सिंपल आप हाथ से इसको प्रेस करें, इससे भी आपका। और सबसे लास्ट जो स्मॉल फिंगर और रिंग फिंगर के बीच में हमारे पास जो दो चैनल है, इस चैनल के माध्यम से हम लोग एक काम कर सकते हैं, इसमें हार्ट संबंधी विकार, हृदय संबंधी विकार को सर्कुलेशन से संबंधित, ब्लड सर्कुलेशन यदि नहीं हो रहा है, इस ब्लड के सर्कुलेशन को इससे बढ़ाया जा सकता है। एक महत्वपूर्ण तरीका है। या तो फिर अगर एक चीज़ है कि किडनी, किडनी वाले एरिया, किडनी वाटर का कंट्रोल करने वाला है, तो इन दो बिंदुओं पे रेड कलर लगा सकते हैं। इन दो जगहों पे रेड, रेड कलर लगाने से भी आप किडनी स्ट्रांगली काम करता है, बॉडी की Immunity Power बढ़ जाती है। तो तीन महत्वपूर्ण आर्गन मैंने चर्चा किया था। एक है लंग्स, लंग्स एरिया मैंने यहाँ पे बताया था जहाँ पे ऑरेंज कलर लगाना था। लीवर है, लेफ्ट हैंड में आपका ये वाला एरिया लीवर का है, इस लीवर पे आपको ग्रीन कलर लगाने के लिए बात कही थी। और इसके बाद आपका है कि किडनी, किडनी में आप रेड कलर लगा सकते हैं। और इतना तीनों में यदि आपका स्ट्रांग हो जाए तो निश्चित मानिए कि आप किसी प्रकार का कफ, कोल्ड या किसी प्रकार के श्वास से संबंधित प्रॉब्लम नहीं हो। कभी-कभी देखना किडनी में जब दिक्कतें आती हैं तो व्यक्ति को श्वास लेने में दिक्कतें होती हैं, तो इससे हम लोग छुटकारा मिल सकता है, निजात मिल सकती है और इससे हम लोग क्या है, इसे अच्छी तरह से उपचार कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको जो कोविड नाइन्टीन वर्तमान की जो भयावह जो एक रोग के रूप में, महामारी के रूप में हमारे सामने आया है, इससे निजात पाने के लिए अभी हाथों में, अपने हाथों में हम लोग बहुत कुछ ढूंढ सकते हैं, पैरों में ढूंढ सकते हैं, उपचार कर सकते हैं। नाभि हमारा है, नाभि के क्षेत्र को हल्का सा मसाज, क्योंकि नाभि योग शास्त्र में कहा है नाभि हमारे पूरे जितने भी बहत्तर हज़ार नस नाड़ियाँ हैं उसका केंद्र बिंदु है। इस केंद्र बिंदु है, अगर नाभि के भाग में, यदि नाभि में गाय की घी, सिंपल सामान्य क्रम में देसी गाय की घी लगा दें या थोड़ा सा मसाज कर दें तो भी आपकी बॉडी की Immunity बढ़ जाती है। हाथ पैर के नाखूनों में यदि आप आ, सिंपल क्रम में ऑयल यूज़ करें, यदि गर्मी के दिन हैं तो उसमें कोकोनट ऑयल और ठंडी के दिनों में आप उसमें कड़वा तेल जिसे सरसों का तेल कहते हैं उसे आप डालें तो भी Immunity विकसित हो जाती है। कहने का मतलब मित्रों, आपकी बॉडी में सब कुछ है। नेवल हमारे नाभि केंद्र हमारे शरीर का महत्वपूर्ण भाग है। इसके लिए कुछ आसनों का भी प्रयोग कर सकते हैं, उत्तान पादासन, नौकासन या फिर सुप्त उदराकर्षण। इसके द्वारा भी नेवल को संतुलित किया जा सकता है। अगर नेवल संतुलित है तो हम हर प्रकार से अपने Immunity को बढ़ा सकते हैं। बाकी यौगिक अभ्यास हमारे साथी लोग पहले भी बता रहे हैं, क्योंकि वैकल्पिक चिकित्सा के माध्यम से मुझे उपचार देना था। तो मित्रों, इस हाथ की हथेली में कहते हैं हाथ में आप एक किस्मत, तकदीर, भाग्य और स्वास्थ्य इसी में है। इसलिए आपकी मुट्ठी में आपका स्वास्थ्य है। आप सुबह शाम दोपहर इसको दबाव दे करके, प्रेस करके अपने Immunity Power को विकसित कर सकते हैं। जितना चाहे उतना विकसित कर सकते हैं, स्वस्थ रह सकते हैं, आप खुद भी स्वस्थ रह सकते हैं और इसका उपचार कर सकते हैं। तो इसी के साथ मैं अपने वाणी को विराम देता हूँ। ओम शांति शांति शांति।